दोस्तों, किसी भी एम्पलीफायर या म्यूजिक सिस्टम को पांच प्रकार के सामान से मिलाकर बनाया जाता है। पहला ट्रांसफार्मर, दूसरा मिडिल SMPS या ड्राइवर बोर्ड, तीसरा मैन ऑडियो बोर्ड, चौथा Bass Treble बोर्ड और पांचवा ब्लूटूथ पैनल। इसके अलावा किसी किसी में माइक का बोर्ड भी होता है। मैंने पिछली वीडियो में आपको इस मेन ऑडियो बोर्ड तक का कनेक्शन समझाया था और बताया था कि बोर्ड के इस इनपुट पॉइंट में इस तरह पिकअप आ रहा हो तो आपका एम्पलीफायर चालू है, सिर्फ आपको Bass Treble और ब्लूटूथ पैनल लगाने की जरूरत है। तो उस वीडियो में बहुत से भाई ने Bass Treble और बीटी पैनल लगाने का तरीका भी पूछा था। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Bass Treble बोर्ड और ब्लूटूथ पैनल का कनेक्शन बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, ये दोनों ही Bass Treble बोर्ड है, जिसमें ये वाला 12 वोल्ट की SMPS या ट्रांसफार्मर से चलता है और ये बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर से। और इस बोर्ड में मिड का भी ऑप्शन होता है और आवाज़ भी ज़्यादा निकालता है। और इस बोर्ड में केवल वॉल्यूम Bass Treble होता है बस। यहाँ पर इसमें 12 वोल्ट लिखा भी हुआ है, जबकि इस बोर्ड में यहाँ पर ट्रांसफार्मर की डायोड सप्लाई बनी हुई है, इसीलिए इसमें डायरेक्ट बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर लग जाएगा। तो चलिए पहले मैं आपको इस बोर्ड को लगाकर दिखाऊंगा, जिसे चलाने के लिए हम इस ओरिजिनल 12 वोल्ट सप्लाई का उपयोग करेंगे। आप आधे एम्पियर का ट्रांसफार्मर भी लगा सकते हैं। अब इसके कनेक्शन करते हैं। यहां पर माइनस में ब्लैक तार लगा है, तो, तो इस तार को सप्लाई के माइनस में इस तरह लगा देते हैं। अब दोस्तों, ये जो रेड वायर है ये इस अठहत्तर जीरो पाँच ट्रांजिस्टर का है, जो 12 से 5 वोल्ट बनाता है ब्लूटूथ पैनल के लिए, और यह दूसरा ब्लू वायर इस बोर्ड के लिए होता है। तो हम इन दोनों को इकट्ठा कर लेते हैं और फिर दोनों तारों को सप्लाई के प्लस पॉइंट में इस तरह एक साथ लगा देते हैं। अब देखिए, यहां पर यह जो ऑडियो इन लिखा हुआ है, इसे ब्लूटूथ पैनल के लेफ्ट राइट आउट में लगाएंगे। हमें इसकी सॉकेट की जरूरत नहीं है, क्योंकि बीटी बोर्ड में पहले से सॉकेट लगी हुई है, इसलिए इन्हें आराम से पैनल से निकाल लेंगे। अब ध्यान देना कि यह जो ऑडियो इन की सॉकेट है, इस एंटीना के पॉइंट को छोड़कर लगाना। ठीक इस तरह हम सॉकेट लगा देते हैं, फिर यह 5 वोल्टेज वाली सॉकेट लगा देते हैं, जिससे ब्लूटूथ को पावर मिलता है। लगाते समय ध्यान देना ग्राउंड में माइनस और 5 वोल्ट में प्लस हो, उल्टा नहीं लगाना, नहीं तो पैनल जल जाएगा। अब दोस्तों, ये जो ऑडियो आउटपुट की वायर है, इस ऑडियो बोर्ड के इन में लगाते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो, तो इसके पहले पार्ट को जरूर देखना। बाकी जो लोग थोड़ा बहुत ही एमप्लीफायररिपेयरिंग जानते हैं उनको एक एक कनेक्शन समझ में आ रहा होगा। दोस्तों, टॉपिक पर आते हैं। इस तरह वायर को कट्टर से साफ कर ले।
ग्राउंड को ग्राउंड वाले तार में इस तरह लगा दें। और यहां पर देखें दोस्तों, इसमें दो चैनल है, लेकिन हमको सिर्फ एक की जरूरत है, इसलिए हम किसी एक में ऑडियो बोर्ड की पिकअप वाली वायर को इस तरह लगा देते हैं। अब दोस्तों हमारे सभी कनेक्शन हो गए हैं। अब हम इसे चालू करते हैं, जिसके लिए इस सप्लाई में पावर केबल लगा लेते हैं। दोस्तों हमारा ऑडियो बोर्ड तो पहले से चालू है ही। अब इस प्लग को लगाकर ब्लूटूथ पैनल और Bass Treble बोर्ड को चालू करते हैं।
FM mode. AUX mode.
तो देखिए दोस्तों, एम्पलीफायर चालू है। अब मैं आपको इसको मोबाइल से कनेक्ट करके थोड़ा सा चलाकर दिखाऊंगा।
Bluetooth mode. Paired.
तो देखिए मोबाइल पर कनेक्ट हो चुका है। वॉल्यूम Bass Treble तीनों काम कर रहा है। दोस्तों एक बात का जरूर ध्यान देना, ये SMPS ओरिजिनल लगना, नहीं तो हमिंग आएगी, नहीं तो जीरो बारह आधे एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें मैं इस हाई आउटपुट वाले Bass Treble मिड बोर्ड को ट्रांसफार्मर के साथ लगाकर दिखाऊंगा। वीडियो को लाइक कर देना और यदि आप इलेक्ट्रीशियन हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।